Hello guys, Chattery Kitchen 65 में आज की रेसिपी है कलेजी करी कलेजी करी बनाने के लिए मैंने यहां ले लिया है आधा किलो कलेजी इसे मैंने नमक हल्दी से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब मैंने ले लेना है तीन मिडियम साइज के प्यास जिसे मैंने पारी पिसेज में काट लेना है और ले लेना है दो आलू जिसे मैंने चील के क्यूब पिसेज में काट लेना है अब एक करहाई में तेल गरम करके मैंने आलू को गोल्डिं प्राउन होने तक नम खल्दी के सब्चार कर ले ले थी कि अलू फ्राई हो गई है, अब मैंने उसे उठाके एक प्लेट में अलग से रग देना है कटे हुए प्यास को उसमें मैंने डाल लेना है only 10 तमाटर और इसे भी नमख Corps D के साथ अच्छी तरह से प्यास गोल्टेन ब्राउन हो जाने के बाद इसमें मैंने डाल देना है अध्रक लशन का पेस्ट धनिया पॉडर, जीरा पॉडर, काली मिच पॉडर, काली मिच पॉडर मैंने यहां थोड़ा ज्यादा यूज किया है और ले लेना है कस्मिरी लाल मिच पॉडर और रेट या ग्रीन चिली इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है जब मसाला तेल जोडने लगे तब इसमें मैंने डाल देना है दो पड़े चमच दही और दही डालके मुझे इस सारे मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है थोड़े दिर ढखके पका ली हूँ अब मैं इसमें डालूंगी कलीजी कलीजी को भी अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर लेना है मैंने अब मैंने इसमें डाल देना है फ्राइ किये हुए आलू और मैं इसे ठकके कुछ देव तक पका लूगी इससे मेरे कलीजी और आलू दोनों बहुत अच्छी तरह से पक जाएंगे देखिए कितना खुबसूरत कलर आया है इसका और कलीजी और आलू भी बहुत अच्छी तरह से पक चुके है और अब इसमें मैंने डाल देना है फ्राइप की स्पून करब मसाला पॉर्डर अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और बन गया है मेरा कलीजी करी पूरा तेल निकल के आ गया है आप ऐसे भी इसे खा सकते हो और मुझे ग्रेवी थोरा चाहिए था इसलिए मैंने इसमें डाल देना है गरम पानी गरम पानी डालके मैंने इसे हाई फ्लेम में अच अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और बन गया है मेरा करम गरम लाल लाल कलेजी करी आप इसे गरम चावल के साथ पुलाओ के साथ पराथा रोटी पूरी के साथ भी खा सकते हो हम आज इसे लंच में सुना चुर चावल के साथ खाने वाले हैं तो कैसा लगा आज का रेसिपी अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब मैं चानल थैंक यू